Hello everyone, this is Prashant from Academics for CSE. Friends, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ BPSC की मुख्य परीक्षा के लिए एक मेंस मॉडल आंसर को मैं आप लोगों के साथ डिस्कस डिस्कस करूंगा। ये जो हमारा आज डिस्कशन का टॉपिक होगा वह सड़सठवीं BPSC मुख्य परीक्षा के अंतर्गत इंडियन पॉलिटी में पूछे गए एक प्रश्न की मैं आंसर फॉर्मेटिंग को डिस्कस करूंगा। ये जो प्रश्न है वो अभी हाल ही में जो सड़सठवीं की मुख्य परीक्षा हुई थी उसके अंतर्गत जीएस पेपर टू सेक्शन वन यानी कि जो इंडियन पॉलिटी का सेक्शन है उसके अंतर्गत यह प्रश्न पूछा गया था। तो इस प्रश्न का आंसर किस प्रकार का होना चाहिए और किस प्रकार का लिखना है अगर इस तरह के प्रश्न आ जाए तो, तो मैं इसके मॉडल आंसर को मैं अभी आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा। इसके अंतर्गत कौन-कौन से महत्वपूर्ण पॉइंट्स को लिखने थे मैं उसे भी डिस्कस करूंगा। देखिए, अगर सड़सठवीं BPSC की मुख्य परीक्षा के प्रश्न पत्रों का अवलोकन करेंगे तो कुछ चीज़ें इसमें बदली हुई, BPSC के बदलते पैटर्न को यहाँ पे दर्शा रहा है। जैसे पहले अगर आप देखेंगे तो एक प्रश्न फंडामेंटल राइट्स, डीपीएसपी इस टाइप का प्रश्न आते थे, लेकिन अब पॉलिटी के अंतर्गत प्रश्न इजी हैं लेकिन दो तीन सेक्शन को एक साथ जोड़कर प्रश्न को पूछा गया है। इसके अंतर्गत भी आप प्रश्न को पढ़िएगा तो यहाँ पर लिखा हो लिखा हुआ है कि भारतीय संसद स्वायत्त विधानमंडल नहीं है, इसकी शक्तियां विशाल तो है पर असीम नहीं है। यानी कि कहने का मतलब है कि भारतीय संसद जो है वह पूरी तरीके से स्वायत्त नहीं है, पूरी तरीके से स्वतंत्र नहीं है। ऐसा नहीं है कि जो जिस आ, मतलब विधि जो भी आ, प्रमुख प्रोविजन पर संसद कानून बनाना चाहे वह बना सकती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि उसकी शक्तियां विशाल है पर असीम शक्तियां नहीं प्राप्त है। इस कथन पर टिप्पणी करें कि विधायी शक्तियों पर कौन कौन से अंकुश हैं उस पर टिप्पणी करना है और प्रकाश डालिए कि भारतीय संसद की तुलना उसके ब्रिटिश समकक्ष से क्यों नहीं की जा सकती है। यानी कि देखिएगा तो प्रश्न में पहली बार कंपैरेटिव स्टडी को डाला है और भारतीय संसद और ब्रिटिश संसद के बीच तुलनात्मक के बारे में यह प्रश्न पूछा गया है। हालांकि जो हमने आंसर राइटिंग कराया था और जो पचहत्तर मॉडल आंसर हमने आप लोगों को अवेलेबल कराया था उसमें भारतीय संसदीय व्यवस्था और ब्रिटिश संसदीय व्यवस्था का तुलनात्मक हमने आपको प्रोवाइड कराया है। तो जो लोग, जो भी अभ्यर्थी हमारे नोट्स को परचेज किए होंगे या फिर हमारे मॉडल आंसर जो हमारा आंसर राइटिंग प्रोग्राम था उससे जुड़े हुए होंगे तो ये प्रश्न लिखने में आसानी हुई होगी, कोई दिक्कत ज़्यादा नहीं हुई होगी। हालांकि थोड़ी से संसदीय यहाँ पे संसद की तुलना करनी है तो थोड़े से चेंजेज होंगे लेकिन बहुत हद तक आपको दिक्कत नहीं हुई होगी। तो इसके मैं मॉडल आंसर को आज मैं डिस्कस करूंगा कि कौन कौन से लिखना था और अगर आने वाले समय में ऐसे प्रश्न आते हैं तो आप किन किन चीज़ों को लिखते समय आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो देखिए, सबसे पहले आपको यह ध्यान रखना है कि इंडियन पॉलिटी से संबंधित कोई भी सेक्शन से संबंधित प्रश्न आए तो इंडियन पॉलिटी के प्रश्न को लिखते समय आप जिन सबसे महत्वपूर्ण चीज़ों का आप ध्यान रखें वह महत्वपूर्ण चीज़ है। आप भारतीय संविधान के अंतर्गत आर्टिकल्स को याद रखें, भारतीय संविधान के अंतर्गत जो भी शेड्यूल है, अनुसूची है, उसका आप ध्यान रखें। भारतीय संविधान के जो भाग हैं उसको आप ध्यान रखें, और कोई भी प्रश्न जो उस भाग, अनुसूची, आर्टिकल से रिलेटेड हो, आप उस आर्टिकल को प्रश्न में आप उत्तर लिखते समय आप वहां पे लिख सकते हो। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट के जो भी जजमेंट हैं या फिर हाई कोर्ट के जो भी जजमेंट हैं, आप उन उसके निर्णय को भी आप यहाँ पर लिख सकते हो। इससे आपका जो आंसर का जो वेटेज होगा वह बढ़ जाएगा और आपको अच्छे मार्क्स मिलने की संभावना होगी। तो इंडियन पॉलिटी का आंसर लिखते समय आप इसका ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो अब हम लोग प्रश्न की ओर बढ़ते हैं कि प्रश्न में क्या-क्या इस प्रश्न के अनुसार इसका आंसर लिखना था, ठीक है। तो देखिए, यह प्रश्न डायरेक्ट इंडियन पार्लियामेंट से पूछा गया है। आप देखेंगे तो लगातार भारतीय संसद से संबंधित प्रश्न पैंसठवीं में पूछा गया है, छियासठवीं में पूछा गया है और यह सड़सठवीं में भी भारतीय संसद से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। तो प्रश्न हमने देख लिया कि भारतीय संसद, इसकी शक्तियां विशाल तो हैं पर असीम शक्तियां इसे प्राप्त नहीं है। इस पर टिप्पणी करें, कौन कौन से इस पर प्रतिबंध लगाए गए हैं इसकी विधायी शक्तियों पर, उसको चर्चा करना है और ब्रिटिश के संसद के साथ इसकी तुलना क्यों नहीं की जा सकती है, इसको डायरेक्ट लिखना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर इंट्रोडक्शन, देखिए मैं यहाँ उत्तर की शुरुआत कर रहा हूँ। इंट्रोडक्शन में संक्षिप्त दो आ, दो लाइन का मैं इंट्रोडक्शन लिख देता हूँ, ज़्यादा लंबा मैं नहीं यहाँ पे चूंकि लिखना है तो मैं ज़्यादा लंबा नहीं लिख पाऊंगा, लेकिन दो वाक्य तीन वाक्य में आप इंट्रोडक्शन को लिखें, वो बहुत अच्छा इंट्रोडक्शन होगा और आपकी आंसर जो होगी काफ़ी बैलेंस्ड हो जाएगी, ठीक है। तो भारतीय संसद से संबंधित प्रश्न है तो आप डायरेक्ट इसके आंसर की शुरुआत कर सकते हैं। अगर भविष्य में पार्लियामेंट से संबंधित कोई प्रश्न आए तो आप डायरेक्ट इसके आंसर की शुरुआत कर सकते हैं। भारतीय जो संसद है देश की सर्वोच्च विधि निर्मात्री इकाई है। प्रश्न भी यही पूछा गया है विधि निर्माण से संबंधित, तो आप डायरेक्ट लिखे देश की सर्वोच्च विधि निर्मात्री इकाई है, यानी कि देश के अंतर्गत कानून बनाने की सर्वोच्च शक्ति किसे प्राप्त है? संसद को प्राप्त है। तो सर्वोच्च विधि निर्मात्री इकाई है, ठीक है। संविधान के द्वारा, अब चूंकि इस पर अंकुश से संबंधित बात आ गया है, विधि निर्माण की प्रक्रिया और उस पर किस प्रकार से प्रतिबंध लगाए गए हैं, तो आप डायरेक्ट लिखिए संविधान के द्वारा भारतीय संसद को विविध कार्य एवं अधिकार सौंपे गए हैं। देखिएगा तो प्रश्न से डायरेक्ट मैच कर रहा है, मैं इसके लिखने के बाद मैं आपको बता देता हूं। विविध कार्य एवं अधिकार प्रदान किए गए हैं, लेकिन इसकी शक्तियां लेकिन इसकी शक्तियों पर युक्तियुक्त प्रतिबंध भी आरोपित किए गए हैं। युक्तियुक्त प्रतिबंध भी आरोपित किए गए हैं। देखिए, मैं प्रश्न इसीलिए डिस्कस कर रहा हूं क्योंकि ये दो तीन सेक्शन में जो कंपैरेटिव टाइप का जो प्रश्न अब पूछे जा रहे हैं BPSC के द्वारा, वो आने वाले समय में चाहे आप आगे की BPSC की मुख्य परीक्षा की तैयारी करें वहां काफ़ी ज़्यादा लाभदायी होगा। ठीक है, देखिए प्रश्न में क्या पूछा गया मैं फिर बता रहा हूँ कि भारतीय संसद स्वायत्त विधानमंडल नहीं है, इसकी शक्तियां विशाल तो है पर असीम नहीं। हमने क्या इंट्रोडक्शन में लिखा, संविधान के द्वारा संसद को विविध कार्य एवं अधिकार सौंपे गए हैं। इससे स्पष्ट क्या हो रहा है कि इसकी शक्तियां विशाल तो हैं, ठीक है, पर असीम शक्तियां नहीं है, लेकिन इसकी शक्तियों पर युक्तियुक्त प्रतिबंध भी युक्तियुक्त प्रतिबंध भी आरोपित किए गए हैं। डायरेक्ट प्रश्न से यह जो इंट्रोडक्शन वह मैच कर रहा है, तो आपका इंट्रोडक्शन आंसर लिखने का तरीका होना चाहिए इसी तरीका का होना चाहिए कि इंट्रोडक्शन को पढ़ते ही ऐसा लगे कि direct to the point answer लिखा है अभ्यर्थी ने और अच्छे मार्क्स मिलेंगे, इसका पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है आंसर जो कॉपी चेक कर रहे होते हैं उन पे। तो ये हमने संक्षिप्त रूप में बस इंट्रोडक्शन आपको लिखना है, ठीक है। आगे आप लोग जो भी पार्लियामेंट का सवाल है तो पहला स्टेटमेंट ये आप शुरुआत कर सकते हैं, बाकी दूसरा स्टेटमेंट आपको प्रश्न के अनुरूप चलना होता है। हमने आंसर राइटिंग के दौरान भी इसको डिस्कस किया, ठीक है। अब इसके बाद जो भी संसद से संबंधित प्रोविजन है, आप संसद से संबंधित जो भी आप प्रावधान आपको याद है उसे आप लिख सकते हैं। तो भारतीय संसद से संबंधित कौन कौन से संवैधानिक प्रावधान हैं, भारतीय संसद का वर्णन कहाँ किया गया है। भारतीय संसद अगर आप देखेंगे तो भारतीय संविधान के भाग पाँच के अंतर्गत अनुसूची सॉरी अनुच्छेद अगर आप देखेंगे तो 79 से लेकर 122 तक इसका वर्णन किया गया है। अब 123 जो है राष्ट्रपति के अध्यादेश से संबंधित है और राष्ट्रपति भी संसद के अंग हैं, लेकिन अब आप 122 तक लिखिए, ठीक है। 123 भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 122 तक आप लिखिए क्योंकि 123 जो है राष्ट्रपति के अध्यादेश शक्ति, यहाँ पर थोड़ा सा विधायी प्रक्रिया के बारे में पूछा गया है तो वो भी विधायी प्रक्रिया है, लेकिन वो थोड़ा सा डिफरेंस है उसमें, ठीक है। तो डायरेक्ट आप यहाँ पर लिखिए भाग पाँच अनुच्छेद 29 से लेकर 122 तक। अब संसद यहाँ पे आप एक पैराग्राफ थोड़ा सा बना दीजिएगा कि भारतीय संसद का वर्णन भारतीय संविधान के भाग पाँच के अंतर्गत अनुच्छेद 29 से 122 तक में किया गया है। संविधान के द्वारा भारतीय संसद को निम्नलिखित कार्य और अधिकार पूछ सौंपे गए, क्योंकि पहले सेक्शन में क्या प्रश्न है कि इसकी शक्तियां विशाल तो है, तो आपको शक्तियों को यहाँ पर बताना है। अब भारतीय संसद की कौन कौन सी शक्तियां हैं, मैं यहाँ पर संक्षिप्त रूप में मैं यहाँ पर डिस्कस करूंगा, आप आंसर में इसे लॉन्ग करके लिख लेंगे, ठीक है। और पिट्टी जैसे ही फिनिश होगी अड़सठवीं की, उसके बाद बड़े स्तर पर हम लोग आंसर राइटिंग अपना टेलीग्राम ग्रुप जो है वहाँ पे बड़े स्तर पर इस बार किया जाएगा। पिछली बार व्यस्तता के कारण मैं नहीं करा पाया था, लेकिन इस बार बड़े स्तर पर आंसर राइटिंग ग्रुप में हमारी जो टेलीग्राम ग्रुप है वहाँ पर व्यापक स्तर पर आंसर राइटिंग गतिविधियाँ कराई जाएगी, ठीक है।
शक्तियाँ, शक्तियाँ अगर देखें तो संसद को कई प्रकार की शक्तियाँ प्राप्त है। संक्षिप्त रूप में हम यहाँ पर आपको लिखना था, जैसे विधायी शक्तियाँ। विधायी शक्तियाँ में क्या है कि संघ सूची के जो भी संघ सूची के जो भी विषय हैं उस पर कानून बनाने का अधिकार किसको दिया गया है? संसद को दिया गया है। समान परिस्थिति में संघ सूची के विषय पर कानून बनाएगी। विपरीत परिस्थितियों में ये राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है। जैसे आप आर्टिकल ले सकते हैं 249 को आर्टिकल 250 हमने पहले भी ये कई सारे वीडियो के रूप में डिस्कस किया, हर आंसर राइटिंग में भी हमने आप लोगों को साथ बताया है। आर्टिकल 253 को यहाँ पर लिखिए, आर्टिकल 252 और 253 ये सारे जो है राज्य सूची के विषय पर विपरीत परिस्थितियों में संसद के द्वारा जो कानून बनाएगी उसका वर्णन है, ठीक है। इसके अलावा समवर्ती सूची के विषयों पर भी केंद्र और राज्य दोनों को कानून बनाने का अधिकार है, लेकिन अगर एक ही विषय पर केंद्र और राज्य दोनों बना देते हैं आ, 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 कोई भी कानून, तो केंद्र द्वारा बनाया गया कानून ही मान होगा। आर्टिकल 250 सॉरी 248 अवशिष्ट शक्तियां हैं, 254 ये समवर्ती सूची वाला है, मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ अवशिष्ट शक्ति 248, ठीक है, आप इसको ध्यान रखेंगे, इसको अलग से लिखिएगा, हमने यहाँ पे लिख दिया है, इसको आप अलग से लिखिएगा ये, ठीक है। ये है विधायी शक्तियां संसद की, यानी कि संघ सूची के विषय पर कानून बनाएगी और विपरीत परिस्थितियों में आपातकाल हो गया या फिर राज्यों के द्वारा कोई बात कही जा रही है कि आप केंद्र आप कानून बनाइए, तो ऐसी परिस्थिति में राज्य सूची के विषय पर भी सेंटर कानून बनाएगी। तो यह विधायी शक्तियाँ। विधायी शक्तियां के बाद दूसरे नंबर पे जो संसद की आप शक्तियां लिख सकते हैं उसमें आप वित्तीय शक्ति को लिख सकते हैं। वित्तीय शक्ति के अंतर्गत कौन कौन सी शक्तियां आएंगी? आर्टिकल 120, 112 के अंतर्गत वार्षिक वित्तीय विवरण यानी कि जो बजट पेश करने का अधिकार है। इसके बाद संचित निधि पर जो पूरी तरह से अधिकार होता है वह किसका होता है? संसद का संचित निधि पर अधिकार होता है। न तो संसद की अनुमति से कार्यपालिका या भारत सरकार एक रुपया भी न तो खर्च कर सकती है और न ही एक रुपया वो निधि से निकाल सकती है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं कार्यपालिका पर कंट्रोल विधायिका का होता है, ये इससे प्रदर्शित हो रहा है। तो संचित निधि के बारे में आप वर्णन करेंगे और आर्टिकल 112 के बारे में वर्णन करेंगे, ठीक है। इसके अलावा इसकी कार्यपालिका संबंधी भी कुल अधिकार, कार्यपालिका संबंधी भी कुल इसके अधिकार हैं। कार्यपालिका संबंधी कैसे इसके अधिकार हैं? अब देखेंगे कि कार्यपालिका पर अंकुश बनाए रखने का कार्य करती है। अविश्वास प्रस्ताव लाने का अधिकार किसको है? संसद को है अविश्वास प्रस्ताव लाने का अधिकार। इसके अलावा अविश्वास प्रस्ताव हो गया, इसके अलावा काम रोको प्रस्ताव हो गया, निंदा प्रस्ताव हो गया, ठीक है, स्थगन प्रस्ताव हो गया, प्रश्नकाल हो गया, शून्यकाल हो गया, इन सब चीज़ों के माध्यम से, इन सब प्रोविजन के माध्यम से जो भारतीय संसद व कार्यपालिका पर अंकुश बनाए रखने का कार्य करती है। तो ये तीन प्रकार की हैं। इसके अलावा भी जैसे कि संविधान संशोधन की शक्तियाँ किसको संसद को प्राप्त है। संविधान संशोधन किसी भी विषय पर, जैसा हाल ही में संविधान संशोधन किसी विषय पर आप देखे होंगे कि चाहे आर्थिक आधार पर आरक्षण एक सौ तीनवां संविधान संशोधन है या फिर कोई भी संविधान संशोधन है, बयालीस चौवालीस अभी तक जितने हो पाए हैं सबको यहाँ पे मतलब कि जो संविधान संशोधन का अधिकार है वो संसद को प्रदान किया गया है, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे कि राष्ट्रपति का निर्वाचन का अधिकार हो, ठीक है, राष्ट्रपति के चुनाव संसद और राज्य विधानमंडल के सदस्य भाग लेते हैं निर्वाचित। राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के सभी सदस्य भाग लेते हैं दोनों सदन के, उपराष्ट्रपति का चुनाव ईटीसी, ठीक है। इसके अलावा आप देखेंगे कि कई पदों पर चाहे वह सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश वगैरह को हटाने की बात हो या फिर इलेक्शन कमिश्नर को हटाने की बात हो, तो उस समय संसद को शक्तियां प्राप्त है, ठीक है। लेकिन हमने यहाँ पे संक्षिप्त रूप में डिस्कस किया, इसके अलावा और भी आप लिख सकते हैं, वो समय के अकॉर्डिंग आपको वहाँ पर ध्यान रखना होगा, ठीक है। तो प्रश्न का पहला सेक्शन क्या था, देखिए फिर से हम लोग प्रश्न की ओर बढ़ रहे हैं। इसकी शक्तियां विशाल तो है, हमने इसकी शक्तियों को डिस्कस किया, इसकी शक्तियां विशाल आपको दिखी कि विधायी क्षेत्र में भी है, वित्तीय में भी है, कार्यकारी में भी है, संविधान संशोधन में भी है, निर्वाचन संबंधी भी अधिकार हैं, कुछ लोगों को पदों से हटाने संबंधी भी अधिकार है, कई सारे अधिकार है। लेकिन ये शक्तियां असीम नहीं हैं। कैसे असीम नहीं है? यानी कि संसद की जो विधि निर्माण की शक्ति है उस पर भी प्रतिबंध आरोपित किए गए हैं, ठीक है। अब कौन कौन से प्रतिबंध है, अब इस पे आपको पैराग्राफ चेंज करके यहाँ पर आप लिख सकते हैं कि यद्यपि भारतीय संविधान के द्वारा संसद को विभिन्न प्रकार के कार्य अधिकार प्रदान किए गए हैं, विधायी, वित्तीय, कार्यकारी, संविधान संशोधन, निर्वाचन का अधिकार, कुछ महत्वपूर्ण पदों पर बैठे व्यक्तियों को पदों से हटाने का अधिकार जैसे असीम शक्तियां प्रदान की गई हैं, लेकिन इन पर भी कुछ युक्तियुक्त प्रतिबंध लगाए गए हैं। अब प्रश्न आता है कि कौन कौन से प्रतिबंध हैं और आपको वहां पर चर्चा करनी है, ठीक है। यानी कि भारतीय संसद की संविधान निर्माण की शक्तियां जो हैं उस पर अंकुश लगाने का कार्य कौन कौन से प्रावधान करना है, जिनमें पहला प्रावधान आपको चर्चा करनी है लिखित संविधान। यानी कि भारत का जो संविधान है वह पूरी तरीके से लिखित संविधान है, एक एक प्रोविजन इसमें लिखे हुए हैं और संसद जो है संविधान के इन लिखित प्रोविजन के अनुसार ही कानून बनाएगी। यानी कि संविधान के दायरे में रहकर कानून बनाने का अधिकार किसको प्रदान किया गया है? संसद को। यानी कि संसद और संविधान की अगर तुलना आएगी तो सर्वोच्च कौन होगा? संविधान, या और संसद जो है संविधान के अंतर्गत कानून निर्माण करेगी। तो इस पर प्रतिबंध कौन लगा रही है? संसद की कानून निर्माण की शक्ति पर संविधान लगा रही है और संविधान में जो प्रोविजन है उसी के अंतर्गत दायरे में रहकर कानून बनाएगा संसद। तो इस प्रकार से संविधान जो है, लिखित संविधान, वो संसद की कानून निर्माण शक्ति पर अंकुश लगाती है। दूसरा, न्यायिक समीक्षा।
आप देखेंगे कि संविधान के अंतर्गत कई सारे ऐसे प्रावधान हैं। देखिए ये न्यायिक समीक्षा, इससे भी संबंधित प्रश्न चौथा नंबर जो प्रश्न है जीएस पेपर टू सेक्शन टू सड़सठवीं BPSC का, वो ये भी पूछा गया है। भारतीय संविधान का आर्टिकल जो है तेरह, थर्टी टू, टू ट्वेंटी सिक्स, ये सब जो आर्टिकल हैं वो न्यायिक समीक्षा का वर्णन कर रहा है। न्यायिक समीक्षा का मतलब होता है कि विधायिका के द्वारा बनाए गए किसी भी कानून की समीक्षा करने का अधिकार किसको है, न्यायपालिका को प्रदान किया गया है। न्यायिक समीक्षा का मतलब हो गया न्यायपालिका के द्वारा समीक्षा। अब न्यायपालिका किस चीज़ की समीक्षा करेगी भाई, तो न्यायपालिका जो भी विधायिका के द्वारा कानून बनाया जाएगा या कार्यपालिका के द्वारा जो भी आदेश पारित किए, कार्यपालिका के द्वारा जो भी आदेश पारित किए जाएंगे उस पर उसकी समीक्षा करेगी न्यायपालिका। ठीक है, यानी कि विधायिका अगर कोई कानून बनाती है तो उस पर कौन करेगी, आ, उस पर क्या किया जाएगा, ये जो विधि आ, उस पर समीक्षा का अधिकार न्यायपालिका को है, तो ये दूसरे नंबर पे है, न्यायिक समीक्षा आप लिख सकते हैं। ठीक है, तीसरा नंबर पे आएगी, आ, तीसरा नंबर पे जो आपको पॉइंट लिखना है न्यायिक सक्रियता। न्यायिक सक्रियता का मतलब होता है न्यायपालिका के द्वारा जनहित के मुद्दों पर सक्रिय होना। न्यायालय जो है समय समय पर आप देखेंगे कि सर्वोच्च न्यायपालिका वगैरह को निर्देश देते रहती है कि आप इस पर कानून बनाइए, आप अपनी मर्यादा से बाहर जाकर कानून नहीं बना सकते, तो ये न्यायिक सक्रियता का अधिकार है। आप देखेंगे कि न्यायिक समीक्षा के अंतर्गत एक आ, जो महत्वपूर्ण, सबसे महत्वपूर्ण वाद है, यहाँ पे आप चर्चा करेंगे दो तीन महत्वपूर्ण वाद की। एक तो सबसे जो महत्वपूर्ण वाद है केशवानंद भारती। चलिए मैं इसको अलग से बताता हूँ केशवानंद भारती वाद को, ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, इसको वहाँ पे लिखना आवश्यक है। आ, ये महत्वपूर्ण वाद है, आप लिखना बहुत आवश्यक है। ठीक है, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ केशवानंद भारती वाद, केशवानंद भारती मामला। आप समझिए कि किस प्रकार से अंकुश लगाया गया है। ठीक है, 1973। देखिए केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने निर्णय दिया है, एससी का निर्णय है कि संसद जो है संविधान संशोधन का अधिकार संसद को है, लेकिन संविधान के मूलभूत ढांचे का सिद्धांत यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट के द्वारा दिया गया था। मूलभूत ढांचे का सिद्धांत, मूलभूत ढांचे का सिद्धांत का तात्पर्य यह हो गया कि संसद जो है संविधान में संशोधन कर सकती है, लेकिन संविधान के वैसे प्रावधानों का को संशोधित नहीं कर सकती है जो संविधान के मूलभूत ढांचे को प्रदर्शित करते हैं। अब संविधान के मूलभूत ढांचे के अंतर्गत कौन-कौन आएंगे, कई सारे प्रोविजन है, हमने इस पर एक अलग से ही वीडियो बनाया है, आप वहां पे देखेंगे। जैसे धर्मनिरपेक्षता वगैरह है, समाजवाद हो गया, धर्मनिरपेक्षता हो गया, मौलिक अधिकार और डीपीएसपी वगैरह दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, ये सब कई सारे प्रोविजन है। संघीय व्यवस्था हो गया, संसदीय व्यवस्था हो गया, कई सारे प्रोविजन है, यहाँ पे आप 10-15 भी एग्जाम्पल आप देंगे तो कम होगा। न्यायिक समीक्षा का जब हमने डिस्कस किया उसमें हमने बताया मूलभूत ढांचे के सिद्धांत के अंतर्गत कई सारे प्रोविजन दिया है। तो एक बहुत बड़ा जो है वह संसद पर एक अंकुश लगाने का कार्य करती है सुप्रीम कोर्ट की केशवानंद भारती मामला 1973। इसमें कह रही है कि संसद का संविधान संशोधन का अधिकार दिया गया है, संसद जब चाहे संविधान में संशोधन कर सकती है, लेकिन संविधान के मूलभूत विशेषताओं में संशोधन नहीं कर सकती। वैसे विशेषताओं में संशोधन नहीं कर सकते जो संविधान के मूल आदर्श हैं, जैसे धर्मनिरपेक्षता के मामले में संशोधन नहीं कर सकती, संघीय व्यवस्था को प्रभावित करने वाले संशोधन नहीं कर सकती, संसदीय व्यवस्था को प्रभावित करने वाले संशोधन नहीं कर सकती। फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी दोनों एक दूसरे के पूरक है, ये भी मूलभूत ढांचे का सिद्धांत है। संसद कोई भी ऐसा कानून नहीं बना सकती जो मौलिक अधिकार को कम करे या मौलिक अधिकार को सीमित करे। आर्टिकल 13 यही कह रहा है, आर्टिकल 13, ठीक है, मौलिक अधिकार को सीमित करने वाली कोई भी कानून नहीं बनाएगी, यानी कि संसद पर अंकुश ही लगाया जा रहा है कि आप ऐसे कानून को मत बना सकते हैं जो हमारे मौलिक अधिकार को सीमित करे। यानी कि क्या होगा, संसद पर एक कहीं ना कहीं एक प्रतिबंध लगाया जा रहा है कि आप ऐसे कानून का निर्माण नहीं कर सकते। तो इन सभी चीजों को यहाँ पर आप, आपको डिस्कस करना होगा, जिसके आधार पर आप कह सकते हैं कि न्यायपा-, जो संशोधन की जो विधि निर्माण की शक्ति है संविधान की, वो असीम नहीं है। क्यों असीम नहीं है? केशवानंद भारती मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह निर्णय दिया। न्यायिक समीक्षा आप देखेंगे, इसका एक बेस्ट एग्जांपल मैं न्यायिक समीक्षा का मैं यहाँ पर आपको देना चाहूंगा। न्यायिक समीक्षा का जो सबसे बेस्ट एग्जांपल आप अभी तक का दे सकते हैं वह है निन्यानवा संविधान संशोधन। इसको, इसको लेकर बहुत ज़्यादा अभी आप देखेंगे कि चर्चा चल रहा है। नाइन्टी नाइन्थ जो संविधान संशोधन हुआ था वो यह एनजेएसी से रिलेटेड था। एनजेएसी का मतलब हो गया अभी जो सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति और हस्तांतरण की जो प्रक्रिया है, कोलोजियम सिस्टम, कोलोजियम सिस्टम को रिप्लेस करने के लिए संसद के द्वारा लाया गया था एनजेएसी जो अधिनियम था निन्यानवे संविधान संशोधन, ठीक है। तो अभी ये बहुत चर्चा में चल रहा है कोलोजियम सिस्टम है, इस पर आने वाले अड़सठवीं मेंस के लिए मैं इस पर अच्छे से वीडियो बनाऊंगा। अड़सठवीं मेंस के लिए कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक होंगे, उससे रिलेटेड मैं वीडियो बनाऊंगा। और इस टाइप का प्रश्न फ्रेम क्या हुआ रहेगा कि जिस प्रकार से अभी दो तीन सेक्शन में जोड़कर प्रश्न पूछा जा रहा है मल्टी डायमेंशनल, तो उस तरीके का पॉलिटी का भी प्रश्न मैं डिस्कस करूंगा आने वाले समय में। जैसे ही प्रीलिम्स खत्म होते हैं बड़े स्तर पर इस पर काम किया जाएगा, ठीक है। तो कोलेजियम सिस्टम को रिप्लेस करने के लिए भारतीय संसद के द्वारा एनजेएसी अधिनियम निन्यानवे संविधान संशोधन के रूप में लाया गया था। और इसकी खास बात जो है, पूरे संसद में यानी कि लोकसभा और राज्यसभा में मिलाकर सिर्फ एक मेंबर ने इसका अपोज किया था, यानी कि आप कह सकते हैं पूरी संसद ने एक मतता के साथ इसको पारित किया था। इसके बावजूद न्यायपालिका ने समीक्षा करते हुए इसको रद्द कर दिया और कहा कि यह संविधान के संविधान का जो मूलभूत विशेषता उसका हनन कर रहा है। कौन सी मूलभूत विशेषता? न्यायपालिका की स्वतंत्रता, स्वतंत्रता को हनन कर रहा है, इसीलिए इसने इसको रद्द कर दिया, रद्द कर दिया, ठीक है। तो आप देखेंगे कि न्यायपालिका न्यायिक समीक्षा के माध्यम से न्यायपालिका संसद के किसी भी प्रकार के नियम, अधिनियम और जो भी कार्यपालिका के आदेश है उसकी समीक्षा करती है, उसके रद्द करती है। इसका हालिया एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं, कृषि कानून को लेकर आप देखेंगे, कृषि कानून संसद के द्वारा अध्यादेश के माध्यम से लाया गया, संसद पहली बार संसद के द्वारा पारित किया गया, राष्ट्रपति के द्वारा इसको स्वीकृति प्रदान की गई, इसके बावजूद न्यायपालिका के द्वारा इस पर क्रियान्वयन से रोक लगा दिया गया था, ठीक है। तो आप कहीं ना कहीं संसद की विधि निर्माण शक्ति पर किस प्रकार से अंकुश लगा लगा हुआ है भारत में, उसको आप न्यायिक समीक्षा के माध्यम से बेहतरीन तरीके से आप लिख सकते हैं, उदाहरण के साथ आप लिख सकते हैं। एनजेएसी, कृषि कानून वगैरह जो भी है उसका आप एग्जाम्पल के साथ वहां पर लिख सकते हैं। कोविड काल में आप देखेंगे कि मुआवजा देने की बात हो, सुप्रीम कोर्ट वहां पर एक्टिव होती है। ऑक्सीजन सिलेंडर केंद्र और राज्यों के बीच किस प्रकार से हम बंटवारे करें पारदर्शी तरीके से, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट का सुप्रीम कोर्ट को एक्टिव होना पड़ता है। तो ये भारतीय संसद और कार्यपालिका पर अंकुश लगाती है हमारी न्यायपालिका, जो कि स्वतंत्र और निष्पक्ष न्यायपालिका संविधान के द्वारा वर्णन किया गया है। तो इसको आपको वहां पर लिखना था, ठीक है। अब प्रश्न का तीसरा और अंतिम सेक्शन की ओर आ रहे हैं कि भारतीय संसद की तुलना ब्रिटिश समकक्ष से क्यों नहीं की जा सकती, यानी कि भारतीय संसद बनाम, यहाँ पे वर्सेस को लिखिए, इंग्लिश कुछ वर्जन। आप ऐसे एग्जाम्पल परीक्षा में आप नहीं लिखेंगे, ठीक है, मैं यहाँ पे समझने के लिए आपको बता रहा हूँ। वहाँ पे आप पैराग्राफ में लिखिए या फिर आप पॉइंट वाइज, पहला पॉइंट दूसरा पॉइंट इस टाइप के, ठीक है। मैं मैं भी यहीं पे पॉइंट वाइज के रूप में लिख रहा हूँ ताकि आपको आंसर लिखने में सुविधा हो, ठीक है। अब भारतीय संसद और ब्रिटिश संसद की तुलना क्यों नहीं, प्रश्न यही पूछा है कि दोनों में तुलना क्यों नहीं। मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ ताकि आप पूरी तरीके से क्लियर हों। तुलना क्यों नहीं, दोनों में तुलना क्यों नहीं की जा सकती है। देखिए संविधान के द्वारा अगर आप देखेंगे तो दोनों के अंतर्गत संसदीय व्यवस्था को अपनाया गया है, ठीक है। संसदीय व्यवस्था दोनों के अंतर्गत संसदीय व्यवस्था को, संसदीय व्यवस्था दोनों के अंतर्गत है, ठीक है। लेकिन संसदीय व्यवस्था के अंतर्गत आप देखेंगे कि यहाँ पर जो राष्ट्रपति का जो पद होता है, यहाँ पे जो राष्ट्रपति जो होते हैं हमारे यहाँ, वे निर्वाचित होते हैं। कौन निर्वाचन कर निर्वाचित करता है? संसद और राज्य विधानमंडल के सदस्य निर्वाचित करता है। लेकिन अब ब्रिटेन में अगर आप देखेंगे तो वहाँ पे वंशानुगत होता है, सम्राट का वहाँ पे पद है, ठीक है, वहाँ पर सम्राट का पद है और ये जो होते हैं वंशानुगत होते हैं, ये चल रहा होता है पुश्तैनी, मतलब कि राजा का बेटा राजा, इस टाइप का जो वंशानुगत होता है वो वहाँ पर विद्यमान है। तो ये तो संसदीय व्यवस्था की मैं थोड़ा सा चर्चा कर दिया, ठीक है। लेकिन मेन यहाँ पर हमको चर्चा करनी है संसद के बारे में, हमें तुलना करनी है, वो संसद के बारे में हम देखें कि दोनों में क्या क्या अंतर है, ठीक है। पहले अगर आप देखेंगे तो भारतीय संसद की तरफ अगर आप आएँ भारतीय संसद और ये ब्रिटिश संसद। पहले आप पॉइंट को देखिए, ठीक है। तो भारत में जो है वह लिखित संविधान है और संविधान के दायरे के अंतर्गत रहकर यहाँ पे संसद जो है वो कानून निर्माण का कार्य करती है। लेकिन ब्रिटेन में अगर आप देखेंगे तो वहाँ का जो संविधान है वो लिखित नहीं है, अलिखित संविधान है। इसीलिए वहाँ के जो संसद है उसको किसी प्रकार के संविधान कानून को मानना नहीं पड़ता जब वो कानून बनाती है तो, ठीक है। तो दोनों के संसद में पहला अंतर यही है कि भारतीय संसद पर अंकुश लगाने का काम लिखित संविधान करती है। भारत में एक लिखित संविधान है जो इस पर प्रतिबंध आरोपित करते हैं, लेकिन ब्रिटेन की संविधान अलिखित है, वहाँ पर कोई भी प्रोविजन पूरी तरीके से स्पष्ट रूप में लिखा हुआ नहीं है। वहाँ पर नियम कानून जो परंपरा चली आ रही है उसके आधार पर नियम कानून बनाने बनाए जाते हैं, यानी कि संसद जो है उस पर कोई प्रकार के प्रतिबंध संविधान के मामले में आरोपित नहीं है। तो पहला अंतर हो गया दोनों को कानून निर्माण के संदर्भ में, ठीक है। दूसरा, आप ध्यान से सुनिएगा, जो पॉइंट क्लियर नहीं हो हमें व्हाट्सएप पे मैसेज करके बता सकते हैं, कमेंट करके आप बता सकते हैं, आपकी हर एक डॉट को यहाँ पर क्लियर की जाएगी, ठीक है। भारत में न्यायिक सक्रियता का अधिकार है, न्यायिक सक्रियता न्यायपालिका को प्रदान किया गया है, यानी कि विधायिका और कार्यपालिका अगर किसी कार्य को लेकर एक्टिव नहीं है तो जनहित के मुद्दों पर न्यायपालिका यहाँ पर एक्टिव हो सकती है। लेकिन ब्रिटेन में अगर आप देखें तो वहाँ कोई न्यायपालिका न्यायिक सक्रियता वगैरह कोई अधिकार नहीं है वहाँ पर, ठीक है। यानी कि वहाँ पर संसद जो है वो सर्वे सर्वा है, ठीक है। मैं अगला पॉइंट में इसी को लिख दे रहा हूँ। यहाँ पर जो है संसद सर्वोसर्वा है, यानी कि संसद जो है पूरी तरीके से संप्रभु है। यहाँ पर संविधान सर्वोच्च है, यानी कि संविधान के मर्यादा में रहकर कानून बनाने का कार्य सर्वोच्च संसद करेगी और वहाँ पर संसद ही संप्रभु है, जो मन करे वो कानून बना सकती है। यहाँ पर एक बहुत फेमस कोटेशन है कि ब्रिटेन जो संसद है वो सिर्फ एक कर पुरुष को स्त्री और स्त्री को पुरुष नहीं बना सकती, इसके अलावा हर काम ब्रिटेन की संसद कर सकती है। आप समझ सकते हैं कि ब्रिटेन की संसद संप्रभु होने का क्या तात्पर्य है। जिस भी कानून, जो भी कानून बनाना चाहे, जिस किसी मैटर पर वो कानून बनाना चाहे, उस पर कानून बनाने का अधिकार है, कोई उस पर प्रतिबंध आरोपित नहीं है। भारत में क्या है, लिखित संविधान का प्रतिबंध आरोपित है। संविधान यहाँ पर सर्वोच्च है, न्यायपालिका को सक्रियता का अधिकार है, न्यायपालिका को समीक्षा का अधिकार है। अगला पॉइंट मैं न्यायिक समीक्षा के बारे में लिख दे रहा हूँ, इसको बहुत लिखना अनिवार्य है। न्यायिक समीक्षा का अधिकार सिर्फ भारत में है। आप ब्रिटेन में जाएंगे तो ब्रिटेन में न्यायपालिका जो है इतनी सशक्त नहीं है कि संसद के द्वारा बनाए गए कानून को वो समीक्षा करे, ठीक है। यहाँ पे न्यायिक समीक्षा का अधिकार नहीं है, न तो न्यायिक सक्रियता का अधिकार है, न तो न्यायिक समीक्षा का अधिकार है, न तो लिखित संविधान है, तो आखिर किस प्रकार के प्रतिबंध उस पर होंगे? बिल्कुल प्रतिबंध नहीं है। इसीलिए भारतीय संसद और ब्रिटिश संसद की तुलना नहीं की जा सकती, ठीक है। ये तो हमने कानून निर्माण के संदर्भ में चर्चा किया। अब चूंकि संसद यहाँ पर पूछा गया है तो संसद के बारे में एक और स्पष्ट मैं यहाँ पर चीज कर दूं, संसद की सदस्यों की संरचना में भी दोनों में अंतर है। अगला पॉइंट आप लिखेंगे, सदस्यों की संरचना में अंतर।
कैसे सदस्यों की संरचना में दोनों के मध्य अंतर देखने को मिलता है, आप इसे यहाँ पर समझिए, ठीक है। दोनों पे द्विसदनात्मक व्यवस्था है, द्विसदनीय दोनों जगह है। यहाँ पर हमारे यहाँ क्या है, लोकसभा है, राज्यसभा है। यहाँ पर भी द्विसदनीय व्यवस्था है। यहाँ पे हाउस ऑफ लॉर्ड है, लॉर्ड्स सभा है और हाउस ऑफ कॉमन्स है। यहाँ पे भी दो सदन है ब्रिटेन के अंतर्गत भी, ठीक है। लेकिन ब्रिटेन में अगर आप देखेंगे तो कुछ सदस्य निर्वाचित लोकसभा, सॉरी भारत में अगर आप देखेंगे तो लोकसभा के सदस्य क्या होते हैं, निर्वाचित होते हैं। राज्यसभा के सदस्य जो होते हैं वे निर्वाचित प्लस मनोनीत दोनों होते हैं, निर्वाचित प्लस मनोनीत दोनों होते हैं। बारह सदस्य का मनोनयन होता है, आप जानते हैं। यहाँ पे देखेंगे कि कुछ सदस्य निर्वाचित होते हैं, कुछ मनोनीत होते हैं, लेकिन यहाँ कई सदस्य ऐसे हैं जो वंशानुगत आधार पर कार्य करते हैं। यानी कि एक बार अगर कोई व्यक्ति यहाँ पे इसका सदस्य बन गया तो 10% या कुछ वहाँ पे कुछ फिक्स किया हुआ है, मैं यहाँ पे एग्जैक्ट डेटा को लेकर क्लियर नहीं हूँ, लेकिन वहाँ पे कई ऐसे सदस्य होते हैं जो एक बार व्यक्ति अगर सदस्य बन गए हाउस ऑफ लॉर्ड या कॉमन्स के, तो उनके पुत्र, फिर उनके पुत्र, फिर उनके पुत्र जो है वह हाउस ऑफ लॉर्ड या कॉमन्स के सदस्य होंगे। यानी कि वंशानुगत आधार पर वहाँ पे सदस्य कार्य करते हैं संसद के अंतर्गत। इसके अलावा कुछ सदस्य ऐसे वहां पे फिक्स होते हैं जो एक बार चुन लिए जाने पर आजीवन सदस्यता उनको प्राप्त हो पाती है, यानी कि आजीवन पूरे जीवन के लिए वो सदस्य हो जाते हैं। ये भी वहां पर ब्रिटेन में है। तो संसद की संरचना में अंतर है। यहाँ पर प्रत्येक पाँच वर्ष पर बदलाएंगे, यहाँ पर राज्यसभा के अंतर्गत प्रत्येक छह वर्ष पर सदस्य जो है वो बदले जाएंगे। लेकिन ब्रिटेन में कुछ सदस्य वंशानुगत होंगे और कुछ सदस्य आजीवन पूरे जीवन भर के लिए बने रहेंगे। तो ये भी संसद की संरचना में अंतर है। इसके अलावा भारत के अंतर्गत संघात्मक शासन व्यवस्था का अधिकार प्रदान किया गया है, यानी कि सामान्य रूप में वह संघ सूची के विषयों पर वो कानून बनाएगी। ये सिर्फ विपरीत परिस्थिति में, यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, विपरीत परिस्थिति में वे कानून बनाएगी। हमने जो आर्टिकल ऊपर डिस्कस किया है उससे आप चर्चा कर सकते हैं। विपरीत परिस्थिति में ये राज्य या समवर्ती सूची के विषय पर कानून बना सकती है, विपरीत परिस्थिति में, लेकिन समान परिस्थिति में नहीं। लेकिन यहाँ पर एकात्मक शासन व्यवस्था है और यहाँ पर जो है केंद्र और राज्यों के लिए कानून बनाने का अधिकार किसको प्रदान किया गया है, ब्रिटेन की संसद को। तो ये सारे पॉइंट आपको लिखना है, जिसके आधार पर हम क्या प्रश्न पूछा गया है कि किन परिस्थितियों में भारतीय संसद की तुलना ब्रिटिश समकक्ष से नहीं की जा सकती, तो ये परिस्थितियां हैं। इतने सारे पॉइंट है जिसके आधार पर और भी पॉइंट हो सकते हैं, लेकिन आपको समय के मर्यादा को ध्यान में रखते हुए लिखना होगा। तो इन सारे पॉइंट के आधार पर आप कह सकते हैं कि भारतीय संसद की ब्रिटिश संसद की तुलना ब्रिटिश समकक्ष से तुलना नहीं की जा सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने छह पॉइंट को लिखा है, जो भी अभ्यर्थी इस वर्ष अड़सठवीं BPSC मुख्य परीक्षा में शामिल हुए होंगे और इन्होंने इस तरीके से व्यवस्थित आंसर लिखा होगा तो काफ़ी अच्छे मार्क्स उनको मिलने की संभावना है। और ये प्रश्न बहुत बहुत ईजी तो नहीं, लेकिन कुछ जो लास्ट में जो थोड़ा सा कंपैरेटिव पूछा तो इसके कारण थोड़ी सी दिक्कतें हो सकती है, लेकिन हमने नोट्स में भरपूर कंटेंट दिया था। जो भी हमारे नोट्स से पढ़े होंगे या फिर हमारे आंसर राइटिंग प्रोग्राम से जुड़े होंगे जुड़े हुए होंगे, उनको कोई दिक्कतें हमारे समझ से नहीं हुई होगी। तो इस प्रकार से मॉडल आंसर फिनिश हुआ। अंत में आपको लिखना था, मैं कंक्लूजन बता दे रहा हूँ, आप सुन लीजिए। अंत में आप लिखिए, निष्कर्षतः कहा जा सकता है कि संविधान के द्वारा भारत में भारतीय संसद को विधि निर्माण के से संबंधित अनेक शक्तियां प्रदान की गई है, तथापि न्यायिक सक्रियता, न्यायिक पुनर्विलोकन, इसके अलावा लिखित संविधान, नेपाल केशवानंद भारती मामले वाद विवाद, आर्टिकल 21 का विस्तार न्यायपालिका के विभिन्न निर्णयों के द्वारा आदि जैसे कई ऐसे प्रोविजन है जिसके आधार पर संसद के विधि निर्माण शक्ति पर प्रतिबंध आरोपित होते हैं। भारतीय और ब्रिटिश भारत और ब्रिटेन में दोनों जगह संसदीय शासन व्यवस्था होने के बावजूद संसद की संरचना, कार्य करने का अधिकार संबंधी कई सारे ऐसे प्रावधान हैं जिसके आधार पर दोनों के मध्य तुलना नहीं की जा सकती है। बस आपका आंसर फिनिश हुआ। तो इस प्रकार से ये आज का जो हमारा वीडियो था, मॉडल आंसर डिस्कशन था, वह फिनिश होता है। हमारे अगले वीडियो, चूंकि अब अड़सठवीं BPSC प्रारंभिक परीक्षा काफ़ी नज़दीक है, मुश्किल से एक महीने का समय बचे हुए हैं, तो हमारे आगे आने वाले जो वीडियो होंगे वह छोटे छोटे पॉइंट जो पीटी के लिए महत्वपूर्ण मार्क्स बूस्टर के रूप में काम कर सकते हैं, उसका महत्वपूर्ण मैं डेटा वगैरह को मैं डिस्कस करूंगा, जो कि और चूंकि निगेटिव मार्किंग आने वाले समय में अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा पहली बार निगेटिव मार्किंग के आधार पर होगी, तो हमारी कोशिश होगी कि उन सारे प्रोविजन को, उन सारे डेटा को आपके साथ डिस्कस किया जाए जिसके आधार पर आप पीटी मार्क्स में काफ़ी अच्छे अपना मार्क्स को बूस्ट कर सकते हैं। महत्वपूर्ण मैं इकोनॉमिक सर्वे बजट के महत्वपूर्ण जो डेटा होगा उसे मैं डिस्कस कर करूंगा एक एक पेज के माध्यम से, ताकि आपको ज़्यादा इधर उधर को दौड़ना ना पड़े। ठीक है, थैंक यू सो मच, बहुत बहुत धन्यवाद।